आपको ले चलते हैं Delhi, जहाँ पर Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। क्या कुछ कह रहे सुन लेते हैं।
शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली और कई क्षेत्रों में ज़बरदस्त सुधार करने के बाद यातायात के क्षेत्र को, ट्रांसपोर्ट के सेक्टर को Delhi सरकार लोगों के लिए आरामदेह और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बनाने जा रही है। सबसे बड़ी दिक्कत Delhi में बसों की होती थी। कई सालों तक बसों की खरीद नहीं की, की गई थी। इस पूरे सिस्टम को ठीक करके अब आप लोग देख रहे हैं कि पिछले डेढ़ दो साल से बहुत बड़े स्तर के ऊपर बसों की खरीद शुरू हो गई है और ख़ासकर इलेक्ट्रिक बसें खरीदी जा रही हैं और एयर कंडीशनड बसें खरीदी जा रही हैं लोगों के आराम को और Delhi के वेदर को ध्यान में रखते हुए। आज आपको मुझे ये बताते हुए बेहद खुशी हो रही है कि आज हमारी कैबिनेट की मीटिंग हुई थी और कैबिनेट की मीटिंग में 1950 बसों को खरीदने की मंजूरी दी गई है। ये 1950 बसें अगस्त सितंबर से आनी चालू हो जाएंगी और अगले साल सितंबर के महीने तक ये सारी बसें आ जाएंगी। इसके अलावा अभी फ़िलहाल हमारे पास बहत्तर सौ बसें हैं। आज तक Delhi के इतिहास में बहत्तर सौ बसें भी आज तक कभी नहीं रही थी। बहत्तर सौ बसें हैं, 1950 बसें और आ जाएंगी और लगभग अड़तालीस सौ बसों के फ्रेश टेंडर दिए जा रहे हैं। आ, इसके, इसके अतिरिक्त फ्रेश टेंडर अड़तालीस सौ बसों के दिए जा रहे हैं। लेकिन साथ-साथ अगले दो तीन साल के अंदर कई बसें पुरानी हो जाएंगी, उनकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी, उन्हें रिप्लेस करना पड़ेगा। इन सारी चीज़ों को अगर हम जमा घटा करें तो दिसंबर 2024 तक हमारे पास Delhi की सड़कों पे 11,910 बसें होंगी। ये जो Delhi की रिक्वायरमेंट है उसके अनुरूप है। Delhi को लगभग ग्यारह बारह हज़ार बसों की ज़रूरत है। दिसंबर 2024 तक हम ये टारगेट अपना पूरा कर लेंगे कि हमारे पास लगभग 11,910 बसें होंगी, तो पर्याप्त बसें होंगी। अब हमारा मकसद है कि पूरे ट्रांसपोर्ट सेक्टर को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का बनाया जाए। इन सारी जितने भी अलग-अलग ट्रांसपोर्ट के साधन हैं, टैक्सी है, ऑटो है, मेट्रो है, बसें हैं, इन सबको इंटीग्रेट किया जाए, इन सबको सारे सेक्टर को मॉडर्नाइज किया जाए। उसके ऊपर अब हम ध्यान देंगे ताकि Delhi के ट्रांसपोर्ट सेक्टर में भी मूल चूल और अच्छा परिवर्तन किया जा सके। आज कैबिनेट के अंदर और भी कई इम्पोर्टेंट निर्णय लिए गए। आ, एक जो सबसे इम्पोर्टेंट निर्णय लिया गया कि हमने बजट में अनाउंस किया था कि हम अर्बन फार्मिंग करेंगे। अर्बन फार्मिंग मतलब Middle class, upper class, lower middle class लोगों के घरों में, जिन जिन लोगों के घरों में थोड़ी बहुत जगह है, बालकनी में, छत पे, और वो अगर छोटी मोटी फार्मिंग करना चाहते हैं, सब्जियां उगाना चाहते हैं, फ्रूट्स उगाना चाहते हैं, तो हम उनको सब्जियां, फ्रूट्स उगाना सिखाएंगे। शुरू शुरू में उनका मदद, उनकी मदद करने के लिए हम उन्हें कुछ बीज और कुछ वो प्रोवाइड करेंगे। तो इसमें इसको पूरे सेक्टर को दो पार्ट में हमने डिवाइड किया है। एक वो लोग जो अपने घर की खपत के लिए अपने घर में सब्जी और फल उगाना चाहते हैं, और एक वो लोग जो इसको बिजनेस करना चाहते हैं, उनके पास मान लीजिए थोड़ी ज़्यादा स्पेस है और वो बिजनेस के तौर पे कुछ करना चाहते हैं। जो लोग अपने घर की खपत के लिए उगाएंगे उन्हें सेहतमंद अच्छी ऑर्गेनिक सब्जियां मिलेंगी और उनकी बचत भी होगी, क्योंकि घर सब बाजार से सब्जियां खरीदनी नहीं पड़ेंगी, उतना पैसा बचेगा। और जो लोग इसको अपने बिजनेस के तौर पे, मान लीजिए गृहिणी कोई छोटा मोटा बिजनेस के तौर पे इसको करना चाहती हैं, उन्हें एक्स्ट्रा इनकम उनकी फैमिली को होगी, तो एक तरह से रोजगार उत्पन्न करने का भी साधन होगा। तो इसके लिए हम बहुत कई बड़े स्तर पे एक्सपर्ट्स को हायर कर रहे हैं और इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ हम लोग इसका टाई इसके साथ टाई अप करने जा रहे हैं। ये एक्सपर्ट्स जो हैं पूरे दिल्ली में वार्ड के लेवल पे 400 के करीब वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज की जाएंगी।
इस कार्य।